आप से बनने वाला यह जैम बहुत ही लजीज बहुत ही मज़े का है तो चलिए अपनी इस रेशिपी को स्टार्ट करते हैं असलाम लेकुम हैपी समर्स टो अफ यू आपको जी जो चीज नजर आ रहे हैं यह है मैंगो का पल प्योरे और वाटेवर रिकॉल तो हम आज बना रहे हैं मैंगो जैम जिसके लिये मैंने 5-6K 만ड़ ले ली थे उनहें पहले मैंने फ्रीज करे लिया था अच्छी-तरा से अच्छी तरह चारीकिसे मैंने उसको फ्रीज कर लिया था जब वह अच्छे तरह से फ्रीज हो गया फिर उसे मैंने डीफ्रोस्ट किया तो उसका जो पल्प है वो मैंगोस बहुत जादा पल्पी हो गया फिर मैंने च्छीला और च्छील के हाथों की हेल्प से ही गुट्लियों के पर से पल्प उतारके उसे ब्लेंडर जाल में डालके अच्छे से मैंने ब्लंट कर लिए तो यह तो कहानी थी कि हमने स्टार्टिंग कैसे की तो अब हम इसका जो फ्लेम है गैस अन करते हैं तो फिर मैं उसके बाद आपको बताती हूं यहां पर इसको आपने गरम होने के अच्छे तरीकसा इसको गरम करना है फिर नेक्स प्रॉ आपको यह बबल्स दिख रहे हैं ठीक है यह गरम हो गया है आप हम इसमें शुगर आड़ कर देंगे आप अपनी पर मैंगोस कितने स्वीट हैं उसके कोर्डिंग शुगर आड़ कर देंगे फिर जब यह रिजॉल्फ हो जाएगी थोड़ा सा चक के एंद दुबारा कर सकते हैं आप देखे हैं मेरा तो क्वांटिटी काफी जादा है समर सीजन है तो मैंगोस के मज़े तो लेने ही चाहिए और यह मैं आपको बता दूँ कि यह सिक्स मन्स तक यह जो मैंजय हैं बनाना सिखा जोना यह आपका कहीं नहीं जाएगा बिलीव मी आराम से आप वि अफिशल फ्लेवरिंग कुछ भी आरने करें ज़स्ट घर की चीजों से हम यह मैंगो जैम बना रहे हैं मेरे कमस कम 5 kg मैंगो थे एंड मैंने 3 कॉप्स शुगर लिया है यह वाला जो आता है मियरिंग तप वाला यह मैंने लिया है आप अपने टेस्ट के एक औरिंग जो इत आप इसको पकाते जाएं ताकि यह गाड़ा हो जाए जब यह गाड़ा होने लगए तो सिमर करेंगा और इसके बड़े बड़े जो डॉप्स वह बाहर गिरेंगे तो यह देखें जब इस पॉइंट पे आ जाए ना तो आपने एक सिनिमन की स्टिक और सिनिमन पाउडर के दो स्टिक्स एड़ कर सकते हैं यहां पर मैंने वन बाई फोर्थ जो है वह एड़ की टी स्पून सिनिमन की और इसको मैंने यूं पका लिया था रूम टेंप्रेचर पर जब आ गया तो मैंने इसको जार में शिफ्ट कर देए देखें कितना जमी लग रहा है यह बहुत ह अच्छा बहुत ही जमी बनता है without any preservatives और यह देखें बैट के ओपर अभी सही कितना अच्छा स्प्रेड हो रहा है अभी फ्रिज में नहीं हमने रखा इसे तो अपने घर में इस रेसिपी को ट्राइ कीजेगा अलाहाफिज